Hello guys, welcome back to our channel. Guys देखिए, आज की वीडियो हमारी EWS और DG Admission 2024 के रिगार्डिंग रहने वाली है। बहुत सारे पेरेंट्स पूछ रहे थे कि सर हमें इसके बारे में अपडेट दो कि इसके एडमिशन के फॉर्म कब तक रिलीज होंगे और क्या डॉक्यूमेंट रहने वाला है 2024 के लिए और क्या एड्रेस प्रूफ रहने वाला है। क्लास हमारी नर्सरी, एलकेजी और फर्स्ट के लिए। फॉर्म की रजिस्ट्रेशन डेट आप लोगों को पता है कि 10 फरवरी से स्टार्ट हो रही है। आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि 10 फरवरी से आप लोगों के एडमिशन के फॉर्म है जो दिल्ली की तरफ से, दिल्ली सरकार की तरफ से जारी कर दिए जाएंगे, बट अभी तक इसका कोई नोटिफिकेशन नहीं है। जब भी इसके फॉर्म रिलीज होंगे तो इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को सबसे पहले अपडेट मिल जाएगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो नए हमारे चैनल पे पेरेंट्स जुड़ रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इससे रिलेटेड हमारे चैनल पर वीडियो आती रहती है। आप लोगों को पता है कि पिछले साल भी हमने बहुत सारे बच्चों का एडमिशन करवाया था अपने चैनल के माध्यम से, और बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे थे कि बहुत सारे डॉक्यूमेंट ना होने के कारण उनका एडमिशन किसी ना किसी कारण से रद्द कर दिया गया। और आप लोगों को मतलब कि आपके बच्चे का नाम जिस स्कूल में आता है तो आप लोगों को मैं एक्टिव कर दूंगा कि जिस स्कूल में अगर आप आपके बच्चे का नाम आ रहा है तो उसी स्कूल में सबसे पहले आप जाके इन्फॉर्म कर सकते हो कि अपने टीचर से पूछ सकते हो कि सर हमारा इसमें नाम आया है, किस प्रकार से क्या प्रोसेस रहने वाला, वो आपको पूरा का पूरा विस्तार में बता देंगे। लेकिन इस चैनल के माध्यम से डॉक्यूमेंट बहुत सारे पेरेंट्स की बड़ी समस्या रही है, मैं डॉक्यूमेंट के बारे में बता देता हूँ। और फॉर्म फिलअप करते वक्त बहुत सारे पेरेंट्स पता है क्या गलती करते हैं। अब बहुत सारे बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे भी हैं पिछले सालों से भर रहे हैं, उनके बच्चे का एक भी बार नाम नहीं आया है। और बहुत सारे पेरेंट्स हैं उनका नाम आ जाता है बट किसी न किसी कारण से रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाता, किसी न किसी कारण से उनका मतलब कि बच्चे का नाम नहीं आ पाता है। इसमें कहने का मतलब यह है कि एडमिशन ही नहीं हो पाता है। देखिए आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने ये डॉक्यूमेंट नहीं बनवाया ना तो आप इस साल भी रह सकते हो। पहले तो आप आया कि अपने बच्चे का ना Aadhaar card, date of birth मतलब कि बर्थ सर्टिफिकेट होता है वो आपके पास होना कंपलसरी है, ठीक है। बर्थ डेट ऑफ बर्थ आप बच्चे का जब जन्म होता है तो वहीं से बन जाता है, ठीक है। आपके आधार नंबर होना चाहिए बच्चे का, ठीक है, दो ये। और तीसरा आप लोगों के आपका खुद का जो पेरेंट्स है इनकम सर्टिफिकेट मस्ट है। अब बहुत सारे यूट्यूब के चैनल के माध्यम से आप लोगों को न्यूज़ ही नहीं दी जा रही है कि इनकम सर्टिफिकेट लगेगा या नहीं लगेगा, तो ये आप लोगों के लिए मैंडेटरी है, कंपलसरी है, आप लोगों का इनकम सर्टिफिकेट लगेगा। अगर देन आप जिस कास्ट से बिलोंग करते हो ना गाइस, जैसे कि आप OBC, UR, SC, ST, PWD, EWS इस कैटेगरी से आप करते हो तो आप लोगों के पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। वो भी रिन्यूअल होना चाहिए एकदम, मतलब कि आप लोगों का ये नहीं कि मतलब 2000 आपने 18-17 में या 19 में बनवाया है उसको रिन्यू नहीं करवाया है, तो वो आपको रिन्यू करवाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब फॉर्म भरते हो तो उस टाइम पे आप लोगों का वहाँ पर डेटा और डेट, इश्यू ऑफ डेट देखी जाती है। तो इश्यू ऑफ डेट जो रिसेंट की होती है उसी को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है, ठीक है। तो ये जो आप आपसे मैं कह रहा हूँ ये ये चीज़ आप लोग कंपलसरी रख लेना, क्योंकि ये मस्ट है, आप लोगों के एडमिशन के टाइम पे बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ, ये तो डॉक्यूमेंट का हो गया, आप बहुत सारे गवर्नमेंट भी हो गए किसी न किसी के पेरेंट्स, ठीक है। तो गवर्नमेंट हो तो गवर्नमेंट वालों के लिए भी आपका केवीए में भी मतलब फॉर्म चलते हैं, तो आपको हमारे चैनल के माध्यम से भी केवीएस के बारे में अपडेट मिल सकते हैं। अगर किसी भी प्रकार की आपकी कोई समस्या है, क्यूरी है, तो पेरेंट्स आप मुझे कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हो। हमारा टेलीग्राम है, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। हालांकि मैंने पिछले साल भी बहुत सारे बच्चों का एडमिशन करवाया करवाया था, तो आप इस चैनल के माध्यम से थोड़ा सा ट्रस्ट रख सकते हो। तो जो भी आपका डाउट है वहाँ पर कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, या फिर टेलीग्राम जाके ज्वाइन कर लो। आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या है, सारी की सारी समस्या हमारे चैनल के माध्यम से हल हो जाएगी। तो ये तो थी कि 10 फरवरी से आप लोगों की कोई ना कोई दिल्ली सरकार की तरफ से नोटिफिकेशन जारी कर देंगे और आप लोगों के चैनल के माध्यम से आपको EWS DG के एडमिशन कब होंगे आप लोगों के चैनल के माध्यम से पता चल जाएगा। तो फिर मिलते हैं पेरेंट्स नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। जब तक के लिए thank for watching.